230 सीटों के साथ बहुत आगे यहाँ पर निकलते हुए नजर आ रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप और कमला हैरिस को 165 सीटों पर रोक दिया है फिलहाल डोनाल्ड ट्रंप ने, और उत्तरी कैरोलिना भी ट्रंप के पक्ष में जाता हुआ नजर आया यहाँ पर। और ये शुरुआत, जो शुरुआती रुझान हमारे सामने आ रहे थे, कहीं ना कहीं वो प्रोजेक्शंस जो हैं वो अब काफ़ी क्लियर इंडिकेशन के साथ यहाँ पर हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। तो 230 सीटों के साथ काफ़ी आगे निकल गए हैं, एक बहुत ही बड़ी बढ़त है यहाँ पर। चंद्रशेखर जोशी हमारे साथ बने हुए हैं। चंद्रशेखर, इस वक्त क्या कुछ आप ताज़ा आंकड़े हमारे साथ साझा करना चाहेंगे मैप के जरिए, कैसे यहाँ पर ट्रंप जो है वो काफ़ी बड़ी और मजबूत बढ़त के साथ यहाँ पर बनाते हुए आगे चल रहे हैं?
बिल्कुल, देखिए जो ताज़ा आंकड़े अभी हमारे पास आ रहे हैं उसके अनुसार 230 पे ट्रंप हैं, 165 पे कमला हैरिस हैं और सबसे ज़्यादा जो यहाँ पर आंकड़ों में आप देखने को मिल रहा है, जो सबका फोकस था, जो राज्य डेमोक्रेट्स के गढ़ थे वहाँ पर डेमोक्रेट जीत रहे हैं, जो रिपब्लिकन के गढ़ थे वहाँ पर रिपब्लिकन जीत रहे हैं। लेकिन जो ये सात स्टेट थे जिनको स्विंग स्टेट कहते हैं या जिनको बैटल ग्राउंड स्टेट कहते हैं, वहाँ के जो आंकड़े आ रहे हैं ये वाकई अब दिखा रहे हैं कि किस तरह से वहाँ पर आप एरिजोना में देखिए, जॉर्जिया में देखिए, मिशिगन, नॉर्थ कैरोलिना, तो ट्रंप ने एक तरह से वहाँ पे अब सुनिश्चित हो चुका है कि वहाँ पर ट्रंप आगे हैं। उसके अलावा पेंसिल्वेनिया है, विस्कॉन्सिन है, इस सभी जगहों पर ट्रंप आ गए हैं। नेवादा की अभी तक कोई जानकारी हमारे पास नहीं है। और पूरा का पूरा अगर आप मैप देखेंगे तो ये आप मैप देखिए, ये तकरीबन अब लाल होता जा रहा है। जो राज्य डेमोक्रेट्स के पास हैं उसमें वॉशिंगटन आपके जो कैपिटल है वॉशिंगटन है, ओरेगॉन है, कैलिफोर्निया है, न्यू मैक्सिको, कोलोराडो और इलियोनी इलिनॉइस है, और साथ ही साथ वर्जीनिया की अगर हम बात करें, न्यूयॉर्क है, वर्मोंट है, मैसाचुसेट्स है, कनेक्टिकट है और रोड आइलैंड है, न्यू जर्सी। तो ये वो सब राज्य हैं जहां पर ये ब्लू कलर आ रहा है, यानी कि यहाँ पर डेमोक्रेट्स आ गए हैं। लेकिन अधिकतर जगहों पे अब हम देख रहे हैं कि यहाँ पर रिपब्लिकन आ गए हैं और जिन स्विंग स्टेट्स पे सबकी नज़र लगी हुई थी वहाँ पर भी डोनाल्ड ट्रंप आगे चल रहे हैं। और जो आंकड़े हमारे पास अभी आ रहे हैं वो 230 और 165 का आ रहा है, यानी कि डोनाल्ड ट्रंप 230 और एक सौ पैंसठ पे कमला हैरिस हैं। यहाँ पे एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जो बाइडन डेमोक्रेट्स की तरफ से राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार थे और बाद में उन पर दबाव भी पड़ा और उन्होंने खुद भी ये फैसला किया कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, उन्होंने अपनी उम्र का हवाला दिया और उसके बाद कमला हैरिस डेमोक्रेट्स की तरफ से उम्मीदवार बनी। और सबसे बड़ी बात यह है कि डेमोक्रेट्स या कमला हैरिस इस बात में कामयाब हुए कि जब तक ये वहाँ पर पोलिंग हो रही थी तब तक एक नरेशन बनाने में वहाँ पर कामयाब हुए कि काफ़ी कड़ी टक्कर है, काफ़ी कड़ी टक्कर है, और अधिकतर लोग ये कह भी रहे थे कि वहाँ पर काफ़ी कड़ी टक्कर है।
हम्म।
लेकिन अब जिस तरह के नतीजे आ रहे हैं, कहीं ना कहीं ये लगता है कि नरेशन बनाने में कामयाब रहे हैं डेमोक्रेट्स वहाँ पर। हालांकि अभी ये शुरुआती रुझान है, लेकिन अब ये रुझान उतने शुरुआती भी नहीं है कि हम कहें कि आगे जाकर के कुछ बड़ा बदलाव इसमें हो सकता है। तो कहीं ना कहीं डोनाल्ड ट्रंप जो व्हाइट हाउस की रेस है, अगला यूएस प्रेसिडेंट बनने की रेस है, उसमें अब काफ़ी आगे बढ़ चुके हैं।
बिल्कुल, अशोक जी हमारे साथ बने हुए हैं। अशोक जी, यहाँ पर अर्थव्यवस्था, महंगाई एक बड़ा मुद्दा बनकर उभरी अमेरिकी चुनाव में, लेकिन इन सब चीज़ों से परे कहीं ना कहीं भावनात्मक मुद्दे भी चुनाव का जो नतीजा है वो तय करते नजर आते हैं, और उन भावनात्मक मुद्दों को इस बार भी बड़ा उछाला गया अमेरिकी चुनाव में। यहाँ पर बात हो अप्रवासियों पर सख्ती की या फिर बात हो अबॉर्शन लॉज की, आ, किस तरह से देखते हैं कि इन तमाम चीज़ों के बीच जिस तरह की बढ़त इस वक्त हम देख रहे हैं, जो बात जिस तरह से चंद्रशेखर ने कहा कि कांटे की टक्कर और एक भी चूक और एक बैटल ग्राउंड की तरह आ, इस पूरे चुनाव को प्रोजेक्ट किया गया, कहीं ना कहीं ये जो बढ़त लेकर ट्रंप आगे आए हैं तो ये उस कांटे की टक्कर का जो इल्यूजन बनाया गया उसको धुंधलाता हुआ नजर आता है।
जी, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, परंतु देखिए दो चीजें इसमें और भी हैं। एक तो ये है जो कोई भी वहां की जो स्टेट है, अमेरिका की स्टेट है या कहीं की भी स्टेट है, होमोजीनियस स्टेट नहीं है।
हम्म। हम्म।
उनमें हर एक में अलग अलग गुट है, अलग अलग इंटरेस्ट हैं, अलग अलग हित हैं। जैसे हम पेंसिल्वेनिया की बात कर रहे थे या मिशिगन की बात कर रहे थे, तो ये स्विंग स्टेट्स हैं।
हम्म।
तो यहाँ पर अगर आप जाते हैं और पूछते हैं लोगों से, तो कुछ तो लोग ये भी हैं जो कि अपना वास्तविक वो क्या करने वाले हैं वो बताते नहीं हैं।
हम्म।
तो इसीलिए उससे भी पोलिंग में हमने देखा है, अपने यहाँ भी भारत में भी जब ये होते हैं, पोलिंग की जाती है, सर्वेज किए जाते हैं, तो उसमें मुश्किलें आ जाती हैं। तो वहां पर भी ऐसा ही होता है, काफी हद तक होता है। परंतु जिस प्रकार के आपने जैसे ये मुद्दे बताए हैं, एक अर्थव्यवस्था का, दूसरा अबॉर्शन का, तो ये तो मैं कहूंगा जो ज्यादा भावनात्मक मुद्दे नहीं, ये तो बहुत ही अधिकारों के मुद्दे हैं।
हम्म।
अगर अबॉर्शन को देखा जाए तो महिलाओं के अधिकार जो कि उनके पास पिछले 50 साल से थे, 1970 से थे अबॉर्शन का, रो वर्सेस वेड जो जजमेंट थी उसको नकार दिया गया, उसको हटा दिया गया।
हम्म। हम्म।
तो उससे उन महिलाओं में जिसका नेतृत्व कमला हैरिस कर रही थी, बहुत ही रोष आया और वो एकदम मिलकर साथ में आई, जो हमको फिर से जो अधिकार है आ, हमारे अपनी बॉडी पर, हम आ, विमेन हेल्थ केयर, हमें क्या एबॉर्शन अगर जब हम चाहें हम करा सकते हैं, इसका स्टेट में कोई दखल अंदाजी नहीं होनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब जैसे ये रिपब्लिकन्स हैं, कंजर्वेटिव्स हैं, उनका पोजीशन है प्रो लाइफ और इनका जो पोजीशन है दैट इज़ प्रो चॉइस. जो हम अगर ये चाहते हैं तो हम अपने साथ कुछ भी करने को हमारे पास ये पॉसिबिलिटी होनी चाहिए। तो ये तो अधिकार के वो हैं। और भावनात्मक चीजें जो आपने बताई हैं, बिल्कुल ठीक आपने कहा। जो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने, पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अपने को ये प्रोजेक्ट किया जो उनकी बहुत मैचो इमेज है, जो वो एक बहुत ही सशक्त नेता हैं, बहुत ही जो कुछ वो करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। और पहले का उन्होंने उनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है उस पर से उन्होंने कहा, हालांकि जो जिस प्रकार का उनका रवैया था, जो वो शब्दावली का प्रयोग करते थे, उससे बहुत लोगों को नाराजगी भी हुई, परंतु उन्होंने अपना ये एक इमेज प्रोजेक्ट करने का प्रयास किया जो वो स्ट्रॉन्ग लीडर हैं और स्ट्रॉन्गली अपने देश को यहाँ पर जो पूरी दुनिया में उथल-पुथल हो रही है उसमें अपने देश को बड़ी अच्छी तरीके से उसकी बागडोर संभाल कर आगे ले जा सकते हैं।
हम्म। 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 जी। हम्म।
तो मैं समझता हूँ हर उस क्षेत्र में उन्होंने एक अपने बिना किसी झिझक के उन्होंने अपने जो ऑब्जेक्टिव्स थे, अपना मैंडेट था, उसको उन्होंने आगे पेश करने में अब सफलता हुई है। और यही हम देख रहे हैं जो स्विंग स्टेट्स में भी उनको बहुत भारी मात्रा में सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे रहा है।
हम्म।
तो इससे उनके आगे की राह जो है वो और सीधी बनती नजर आ रही है।
हम्म। बिल्कुल, एक स्वर्णिम युग की वापसी का वादा यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप ने किया था। आप सभी हमारे खास मेहमान हमारे साथ जुड़े रहिए। यहाँ पे रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होते हैं। बने रहिए हमारी महा कवरेज में।